Hello everyone, welcome back to my channel. So आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही ब्यूटीफुल ड्रेस जो मैं बहुत ही इजी तरीका बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन भी क्लिक कर लें, जिससे मेरी हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप चाहें तो इसे old saree से भी बना सकते हैं, old saree के पल्लू में से बना लें इसे, बट मैं इसमें से फैब्रिक ले रही हूँ थ्री मीटर का एंड थ्री मीटर में बहुत ईजी तरीके से ये ड्रेस बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ये इस तरीके के थ्री मीटर का फैब्रिक लिया है, ये देख सकते हैं। ये कुछ इस तरीके से मैंने इसे डबल फोल्ड कर दिया। इधर की तरफ से हमारी बंद साइड है और इधर की तरफ से खुली हुई साइड है, ये देख सकते हैं आप। तो अभी मैं इसे फोर फोल्ड करूँगी, तो कुछ इस तरीके से आपको इसे फोर फोल्ड करना है। तो ये हमारी चार लेयर हो जाएंगी फैब्रिक की। तो उसका चीज़ का ध्यान रखें आप, जो बंद साइड है वो आपकी नीचे की तरफ होनी चाहिए, उसमें दामन होना चाहिए। तो इसकी जो लंबाई है फोर्टी इंच एंड चौड़ाई जो है वो मैंने ट्वेंटी इंच ली है। तो अब हम अपनी मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले मैं तीरे का मार्क कर लूँगी। तो ओपन साइड से आपको तीरा रखना है, देख सकते हैं ओपन साइड है हमारी ये, ऊपर से उस उधर से हमने तीरा रखना है। तो सेवन इंचेस पे मैं इस तरीके से मार्क कर लूँगी। उसके बाद सेवन इंचेस पे ही आपको आमोल का मार्क कर लेना है। तो यहाँ पे मेरा जो चौक का निशान है वो आपको दिख नहीं रहा होगा। आपको एज इट इज़ अपनी शर्ट की तरह आप जिस तरीके से अपनी शर्ट का मार्क करते हैं इस तरीके से करनी है। तो चौदह इंच पे मैं यहाँ पे मार्क करूँगी, यहाँ पे अपनी जी कमर का मार्क करेंगे हम। तो सबसे पहले चेस्ट का मार्क कर लेंगे, साढ़े नौ इंच पे मैं चेस्ट का मार्किंग करूँगी एंड उसके बाद मैं कमर पे मार्क करूँगी साढ़े आठ इंच पे। तो जिस तरीके से चोली बनाते हैं हम, चोली तक आपको इस तरीके से मार्किंग करनी है और डेढ़ डेढ़ इंच का मैं इस तरीके से मार्जिन ले लूँगी, ये देख सकते हैं आप। उसका भी हम मार्क कर लेंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको अपनी कमर से लेके नीचे तक इस तरीके से क्रॉस शेप में एक लाइन ड्रॉ कर देनी है। ये कुछ इस तरीके से आपका आएगा एंड उसके बाद आर्म होल की गोलाई भी कर देनी है एंड इसे हमें कट कर लेना है अपनी मार्किंग की तरह। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसमें मार्किंग हो जाएगी एंड इसको कट कर लेंगे हम। गाइज यहाँ पे हमारी जो फ्रॉक है वो कट हो चुकी है, ये देख सकते हैं। उसके बाद हम आठ इंच पे एक मार्क करेंगे और उसको एक इस तरीके से गोलाई देंगे कुछ इस तरीके से। तो ये हमारी ये फोर ही लेयर में कपड़ा रखा हुआ है, फोर लेयर में ही आपको इस तरीके से मार्किंग करनी है। तो मार्किंग करने के बाद इसे पूरा ओपन कर देना है आपको कुछ इस तरीके से एंड दोनों ही पार्ट को नीचे की तरफ ये बंद साइड है, ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से आपको ओपन करना है। ये देख सकते हैं बंद साइड है हमारी एंड इसके बाद आपको डबल लेयर में इस तरीके से आपको रखना है कुछ इस तरीके से। तो ये देख सकते हैं आप, ये कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। ऊपर से हमारी एक पार्ट हमारा इधर हो गया है, दोनों राइट एंड लेफ्ट हो गए हैं दोनों पार्ट। उसके बाद जो हमने मार्किंग करी थी राउंड शेप की कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हैं। दोबारा से मैं आपको मार्किंग करके दिखा रही हूँ। इस तरीके से आपको इसमें फ्रंट पार्ट को कट कर लेना है कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हैं आप। तो ये हमारा जो पल्लू है बैक साइड का वो खुद ही लंबा हो जाएगा एंड जो फ्रंट साइड का पल्लू होगा वो शॉर्ट हो जाएगा। ये देख सकते हैं ये हमारा बैक साइड का पल्लू है एंड उसके बाद हम जो है ये इसके ऊपर फ्रंट साइड का रखेंगे तो ये हाई लो फ्रॉक हो जाएगी हमारी कुछ इस तरीके से, देख सकते हैं। एंड इसकी जो cutting है सो गाइस बहुत ही ज़्यादा इजी है एंड इस तरीके से मैंने इसे रखा हुआ था, ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कट के इसका जो पल्लू है वो लंबा हुआ है। तो यहाँ पे जो है हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई। उसके बाद हमने एक पार्ट लिया है जो हम फ्रंट का बनाएंगे। तो फ्रंट का बनाने के लिए हमने आर्म होल की गहराई कर देनी है कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हैं आप। तो अभी आपको इसमें नेक नहीं कट करना है, सबसे पहले आपको इसका अस्तर कट करना है। तो फोर लेयर में मैंने इसको अस्तर को इस तरीके से रख दिया है फोल्ड करके। उसके बाद आपको अपनी शर्ट को इस तरीके से रख देना है, फ्रंट साइड की शर्ट को रखना है कुछ इस तरीके से एंड इसको एज इट इज़ ही कट कर लेना है। बस आपको आर्म होल का जो है वो थोड़ा सा फैब्रिक बचा के इसे कट करना है, क्योंकि हमने आगे की गहराई कर रखी है, बैक साइड की नहीं कर रखी है। तो थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक लेते हुए आर्म होल को कट कर लेना है कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हैं। ऊपर से भी आपको कट कर लेना है एंड इसकी नीचे की लेंथ भी आपको इसमें कट कर लेनी है, क्योंकि आप देख सकते हैं हमारा जो फ्रंट साइड में है वो ज़्यादा लेंथ हो रही थी उसकी। तो इस तरीके से अब इसके बाद हम नेक जो है कटिंग करेंगे अपने अस्तर पे। तो ढाई इंच की चौड़ाई लूँगी मैं लेंथ की एंड जो लंबाई है वो सिक्स इंच पे लेंगे हम। तो कुछ इस तरीके से एक बॉक्स बना देंगे एंड फाइव इंच पे भी एक और मार्क करेंगे एंड उसके बाद इसे कट कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं फ्रंट एंड बैक का मैंने मार्किंग कर लिया है। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट का फ्रंट नेक कट करेंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद अंदर से एक पार्ट को निकाल देना है। निकालने के बाद फ्रंट साइड को इस तरीके से रखना है आपको एंड इस तरीके से एज इट इज़ कट कर लेना है अपने फ्रंट नेक को, ये देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैं इसे कट कर लूँगी। तो यहाँ पे हमारे दोनों ही पार्ट कट हो चुके हैं गाइज, ये देख सकते हैं आप। उसके बाद मैं अपनी स्लीव्स कट करूँगी। तो फोर लेयर में ही मैंने ये फैब्रिक लिया है। फोर उसके बाद हमने लेंथ लेनी है, तो लेंथ मैंने इसकी बारह इंच ली है एंड चौड़ाई जो है वो नौ इंच है। उसके बाद हम सेवन इंच इस पर मार्किंग करेंगे यहाँ पे कुछ इस तरीके से। उसके बाद थ्री इंच की मैं इसमें गहराई लूँगी अपनी स्लीव्स की एंड इसके बाद हमें इसको शेप दे देनी है कुछ इस तरीके से हमें शेप देनी है। तो शेप देने के बाद नीचे से हम छः इंच पे मार्क करेंगे अपनी मोरी का विथ मार्जिन एंड इसके बाद एक क्रॉस शेप में इस तरीके से हमें लाइन ड्रॉ करके इजीली अपनी स्लीव्स को कट कर लेना है। तो स्लीव्स की मैंने अलग से सेपरेट वीडियो भी बना सक बना रखी है, आप चाहें तो वो भी चेक कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो बीच में आपको कट लगा लेना है। तो अब हम स्टिचिंग की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमने अपने अस्तर पे जो नेक कट किया था उसे हमने एक के ऊपर एक रख दिया है इस तरीके से एंड एक सिलाई कर देंगे इसके ऊपर। नेक नीचे का नहीं कट करना है। तो यहाँ पे हमने अस्तर पे स्टिच कर लिया है। उसके बाद हमें अब अपने मेन फैब्रिक का नेक कट करना है। अगर हम पहले ही कट कर लेते हैं अपने मेन फैब्रिक का, क्योंकि जॉर्जेट है तो ये खिंच जाएगा, तो इसलिए मैंने बहुत ही ईजी तरीका बताया आपको नेक का। तो इस तरीके से आपको खिंचेगा भी नहीं नेक। उसके बाद आपको छोटे छोटे कट लगा देने हैं अपने नेक पर, जिससे आपकी सिलाई ना कटे, इस चीज़ का ध्यान रखें। एंड इसे राइट साइड पे इसे आपको इस तरीके से टर्न करना है। तो ये कुछ टर्न होने के बाद आपका बहुत ही फिनिशिंग से आपका नेक दिखेगा। आप चाहे तो इसके ऊपर एक सिलाई भी कर सकते हैं नेक पे, बट मैं इस पर आयरन कर लूँगी।
तो उसके बाद हमें अस्तर को एंड मेन फैब्रिक को चिपकाना है तो चारों तरफ़ आपको इस तरीके से स्टिच कर लेनी है। तो यहाँ पे मैंने इसे स्टिच कर लिया है गाइस, ये देख सकते हैं। उसके बाद जो हमारे आमोल का कपड़ा फैब्रिक आपका ये निकल रहा है, इसे आप इसको एज इट इज़ कट कर लें इस तरीके से कुछ, क्योंकि हमने ये ज़्यादा ही कट किया था। तो यहाँ पे हमने इसे कट कर लिया है गाइस, ये देख सकते हैं। उसके बाद हमने जो बैक पार्ट है सेम प्रोसेस से इसी तरीके से बना लिया है बैक पार्ट भी। अब इसके शोल्डर को हम ज्वाइन कर लेंगे। तो अंदर की साइड आपकी राइट साइड होनी चाहिए एंड इसे ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे ज्वाइन कर लिया है। अब मैं इसे स्लीव्स को इसमें अटैच करूँगी। तो स्लीव्स को आपको इस तरीके से रखनी है एंड इस पर स्टिच कर देना है। अंदर की साइड आपकी राइट साइड होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो यहाँ पे हमारी जो है स्लीव्स बन के बिल्कुल तैयार है, ये देख सकते हैं हमारी स्लीव्स लग गई है। अब हमने यहाँ पे चार इंच सॉरी पाँच इंच चौड़ी पट्टी ली है एंड कुछ इस तरीके से लंबी पट्टी ली है। आप चाहे जितनी लंबी ले सकते हैं, मैंने अपनी स्लीव्स में से फ्रिल डालनी है। तो नीचे से आपको सबसे पहले डबल फोल्ड कर देना है पूरी पट्टी को। तो यहाँ पे मैंने इसे डबल फोल्ड कर दिया है पूरी किनारी को। उसके बाद आपको ऊपर की साइड प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स आपको स्लीव्स के ऊपर ही रख के डालनी है, वो मैं आपको दिखाऊँगी। तो ये रही हमारी स्लीव्स एंड स्लीव्स के ऊपर आपको इस तरीके से इस पट्टी को रखना है। अंदर की साइड आपकी राइट साइड होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रहे। और एक एक इंच की इस तरीके से मैं प्लेट्स डाल लूँगी। ये कुछ इस तरीके से आपको प्लेट्स डालनी है। प्लेन फैब्रिक ले लें या फिर आपका अगर कढ़ाई हुआ हुआ फैब्रिक है तो आप फैब्रिक सेम ले सकते हैं, बट मैंने इसमें प्लेन फैब्रिक लिया है इसे और अच्छा बनाने के लिए। तो पूरी ही स्लीव्स में मैं इस तरीके से प्लेट्स डाल लूँगी। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं दोनों स्लीव्स में मैंने इस तरीके से प्लेट्स डाल ली हैं। उसके बाद मैं इसे रॉन्ग साइड पे टर्न करूँगी एंड साइड की स्टिच दे देंगे। आपकी जितनी भी फिटिंग हो आप पहले मार्किंग कर लें, उसके बाद आप इस पर स्टिच दे दें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी स्लीव से लेकर नीचे तक आपको इस पर स्टिच कर देना है दोनों ही साइड में। तो यहाँ पे जो है हमने स्लीव्स इसकी स्टिचिंग दे दी है, ये देख सकते हैं। नीचे का जो अस्तर है उसकी भी हमने किनारी को मोड़ लिया था। तो उसके बाद हम नीचे की साइड भी इसमें फ्रिल लगाएँगे। तो यहाँ पे मैं इसी तरीके से एक पट्टी ले लूँगी और उसे डबल फोल्ड कर लिया है मैंने नीचे से किनारी पे, और इसे भी हम अपनी फ्रॉक के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ये जो पट्टी मैंने ली है ये मैंने थ्री मीटर की ही ली है एंड इस तरीके से हम इसके ऊपर रखेंगे एंड प्लेट्स डालते रहेंगे जिस तरीके से हमने स्लीव्स में अटैच किया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने अपनी फ्रॉक के ऊपर इस तरीके से रखा है पट्टी को एंड प्लेट्स डाल लेंगे हम। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो फ्रॉक है वो बिल्कुल रेडी है एंड बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है इसका लुक। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। Thank you for watching.